हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Polytechnic_Pathshala में। मेरा नाम अभिषेक तिवारी है और मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ applied mathematics first. Friends, हम लोगों ने लास्ट सेशन में Simple Application of Differentiation शुरू कर चुके हैं और इस सेशन में हम उसके आगे का कुछ टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस करेंगे और फिर यहाँ पर हमारा डिफरेंस सिंपल डिफरेंशिएशन का जो क्वेश्चंस वगैरह होगा वो भी हम प्रैक्टिस करेंगे इसी सेशन में। ठीक है, आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो क्या है, वेलोसिटी और और एक्सेलरेशन। वेलोसिटी को हिंदी में आप कहते हो वेग और एक्सेलरेशन को हिंदी में कहते हो त्वरण। अब देखो भैया, अब मैथमेटिक्स में फिजिक्स का रोल्स दिखने लगा। हम एक्सेलरेशन और वेलोसिटी कहाँ पढ़ते हैं? फिजिक्स में पढ़ते हैं। ठीक है, तो मैं एक चीज़ बता दे रहा हूँ आपको, क्लियर कर दे रहा हूँ, फिजिक्स और math एक दूसरे से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं। ठीक है, अगर आपको दोनों चीज़ों में आ रहा है, अगर बैलेंस आपको समझ में आ रहा है, इनके बीच का रिलेशन समझ में आ रहा है, तो आपको दोनों सब्जेक्ट इजी लगेंगे। ठीक है, बेसिकली हमें ये सब चीज़ों के बारे में नहीं जानना है, हमें बेसिक सीखना है कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का यूज क्यों हो रहा है डिफरेंशिएशन में। ठीक है, तो वेलोसिटी की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो मान लो वेलोसिटी किसी वस्तु का होगा, जैसे अगर गाड़ी वगैरह का कोई स्पीड होगा या वेलोसिटी होगा, ठीक है, उससे रिलेटेड कुछ एक्सेलरेशन वगैरह होगा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि वेलोसिटी होता क्या है। क्या वेलोसिटी? फ्रेंड्स, अगर हम वेलोसिटी की बात करेंगे, अगर आप फिजिक्स में जाते हो तो वेलोसिटी और स्पीड, वेलोसिटी और स्पीड को दो तरह से हम मानते हैं, उन्हें दो क्वांटिटी के फॉर्म में देखते हैं। वेलोसिटी जो हमारा होता है वो वेक्टर क्वांटिटी हो जाता है और स्पीड जो होता है हमारा, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, स्पीड जो हमारा हो जाता है, स्पीड जो हमारा हो जाता है, फिजिक्स की बात कर रहा हूँ, मैथमेटिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ। मैथमेटिक्स में नेगलेक्ट कर दिया जाता है इस चीज़ को, ठीक है, लेकिन इसमें भी अगर वेक्टर आप पढ़ते हो, वेक्टर क्वांटिटी वगैरह पढ़ते हो, वेक्टर से जो रिलेटेड सब्जेक्ट है, टॉपिक है, अगर उसे आप पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको समझ में आएगा कि वेलोसिटी वेक्टर है और स्पीड आपका स्केलर क्यों है। ये सारी चीज़ें हमको वहाँ पे समझ में आएगी। लेकिन फिजिक्स में इनको क्या कहा गया, वेलोसिटी को बोला गया है कि वेलोसिटी जो हमारा है फ्रेंड्स वो हमारा स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, और स्पीड को बोला गया, सॉरी वेलोसिटी हमारा वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, वेलोसिटी अपना वेक्टर क्वांटिटी है और स्पीड हमारा स्केलर क्वांटिटी है। ओके, अब क्वांटिटी की अगर बात करें, वेक्टर क्वांटिटी जो होता है हमारा, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी जो हमारा होता है वेक्टर क्वांटिटी के पास मैग्नीट्यूड भी होता है, परिमाण भी होता है और डायरेक्शन भी होता है, ठीक है। और स्केलर के पास केवल मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता है। ये ट्रायंगल रूल्स या ट्रायंगल पाथ को, ट्रायंगल रूल्स त्रिभुज के नियम या त्रिभुज के पाथ को फॉलो करते हैं, लेकिन स्केलर क्वांटिटी ट्रायंगल रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं। ओके, तो एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था, आपको पता चलना चाहिए कि स्पीड और वेलोसिटी में क्या अंतर है, ठीक है। अगर हम डेप्थ में जाएंगे तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट इसमें निकल कर आएगा, जिसे बताने के लिए मेरे पास अभी टाइम नहीं है। अभी हम बेसिक चीज़ें देखेंगे कि जो हमें चीज़ की ज़रूरत है उन चीज़ों के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। अगर हम डेफिनेशन की बात करते हैं तो स्पीड को कहते हैं change in distance with respect to time, मतलब दूरी के परिवर्तन दर को क्या कहते हैं, चाल कहते हैं। वेग की बात करेंगे, change in displacement with respect to time, विस्थापन परिवर्तन दर को, विस्थापन के परिवर्तन दर को हम क्या कहते हैं, वेग कहते हैं। ओके, तो हमें मैथमेटिक्स में इसका अभी आप लोगों को ये सब चीज़ें नहीं समझना है, ठीक है। बाकी फिजिक्स वाले सर तो आप लोगों को समझा ही रहे होंगे इसमें, ठीक है। आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर यही होता है, क्वांटिटी एंड, ठीक है। वेलोसिटी को हम बेसिकली रिप्रेजेंट करते हैं, क्या बोले हमने, हमने बोला, हमने क्या बोला, change in displacement, change in displacement, displacement with respect with respect to time, ठीक है। विस्थापन परिवर्तन की दर को, विस्थापन परिवर्तन दर को वेग कहते हैं। ओके, और डिस्प्लेसमेंट को हम यस से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन आपके बुक में क्या बोला है, चेंज इन डिस्टेंस, ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैथमेटिक्स इतना आपको फ्रीडम देता है, ठीक है। तो हम इसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं एस से और v equals to लिख सकते हैं d s by d t. इसको हम इस तरह भी देख सकते हैं S two minus S one upon T two minus T one, लेकिन डिफ्रेंसिएशन के केस में हम केवल इसको यूज करेंगे d s by d t को। ओके, अब हम बात कर लेते हैं एक्सेलरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। ये हो गया। एक्सेलरेशन की बात करेंगे। एक्सेलरेशन हमारा कहलाता है change in velocity with respect to time, मतलब वेग परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। क्या कहते हैं? वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। Change in velocity with respect to time which is called acceleration. ठीक है, वेग परिवर्तन की दर को दर को त्वरण कहते हैं। ये एक्सेलरेशन जो होता है हमारा, ये भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता है, ये हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता है। और इसका डेफिनेशन हम हमेशा बोलेंगे, वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? एक्सेलरेशन कहते हैं। कभी ये नहीं बोलेंगे दूर थी चाल परिवर्तन की दर को एक्सेलरेशन कहेंगे, ऐसा नहीं बोलेंगे भाई, क्योंकि एक्सेलरेशन हमारा वेक्टर क्वांटिटी है। ओके, ये भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी है। अगर हम इसकी बात करें तो जैसे कि हमारा एक्सेलरेशन को हम ए से रिप्रेजेंट कर रहा है और हमारे यहाँ पे हो जाता है d v by d t. और हमने यहाँ पे देखा, क्या देखा, आप इसको इस तरह भी लिख सकते हो v two minus v one upon T two minus T one. अभी हमने देखा वेलोसिटी को क्या लिख रहा है, d s by d t. हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर हमारा ए इक्वल्स टू हो जाता है डी टू एस और इसका यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और इसका यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड। ओके, तो ये सिंपल इंफॉर्मेशन है किसके बारे में, आपका वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बारे में। अगर हम कोई इक्वेशन हमारे पास हो पैरामेट्रिक फॉर्म में, यदि कोई हमारे पास इक्वेशन पैरामेट्रिक फॉर्म में हो तो उसको हम कैसे वहाँ पे फाइंड आउट करेंगे वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पैरामेट्रिक फॉर्म के लिए। ठीक है, पैरामेट्रिक फॉर्म के लिए यानी पारचलित रूप के लिए हम वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे वो मैं लिखवा दे रहा हूँ, और उसके बाद से हम क्वेश्चंस पर चलते हैं। ठीक है, समझ में आ रही है सारी चीज़ें? आप लोग कमेंट करके बताते नहीं हो कुछ, एक बार यार कमेंट करके बताओ आपको क्या लग रहा है, कहीं डाउट हो रहा है, कोई समस्या आ रही है, नहीं समझ में आ रहा है, because मुझे मोटिवेशन नहीं मिल रहा है आप लोगों की तरफ से। आप लोगों को कमेंट वगैरह आता है तो मोटिवेशन वगैरह हमें मिलता है यार, आप लोग पता नहीं कहाँ छिपे हुए हो। कोई बात नहीं, फिर भी मैं अपना पढ़ा दे रहा हूँ। पैरामेट्रिक फॉर्म की बात करेंगे हम। यदि कोई इक्वेशन दिया हो पैरामेट्रिक फॉर्म में तो हम एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला, वेलोसिटी का फॉर्मूला जो लगाएंगे, ठीक है, वेलोसिटी का जो हम फॉर्मूला लगाएंगे d x by d t का whole square d y by d t का स्क्वायर। ठीक है, इसका यूज करेंगे, एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में दोनों में होगा, उसी को हम पैरामेट्रिक बोलते हैं। ठीक है, और एक्सेलरेशन के लिए हम यूज करेंगे, हम इसको इस तरह लिख सकते हैं d two x d t square का होल स्क्वायर। इसका अभी यूज़ तो नहीं मिलेगा आपको, क्वेश्चंस भी नहीं मिलेगा, इसकी गारंटी है, इस पर बेस क्वेश्चंस भी नहीं मिलेगा आपको। तो ये हमारा पैरामेट्रिक इक्वेशन था जो मुझे बताना था। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। ठीक है, आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। ओके, तो ये रहा आपका क्वेश्चंस। ठीक है, क्या बोल रहा है क्वेश्चंस में, एक वायुयान टी घंटों में यस किलोमीटर दूरी पर चलता है, जहां यस इक्वल्स टू दिया है one twenty five t plus ten t square. पाँच घंटे पश्चात जहाज का वेग तथा त्वरण ज्ञात करो। यहाँ पर टी दे दिया है हमारा फाइव आवर्स, और हमें पूछा है वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बारे में।
तो फ्रेंड्स क्या क्या दिया हुआ है, यस दिया है one twenty five t plus ten t square, ठीक है। और वेलोसिटी पूछा है किस पे, t equals to five cent five hours पे। तो वेलोसिटी इक्वल्स टू होता है, v equals to हमारा होता है d s by d t. Differentiate कर देते हैं, तो अगर करते हैं तो वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, टी का डिफ्रेंशिएशन टी और टेन इंटू टू टी, तो यहाँ पे हो जा रहा है आपका एक सौ पच्चीस प्लस बीस टी। ये इक्वेशन ए कर देता हूँ मैं, ठीक है, इक्वेशन ए कर देता हूँ। अब हम क्या करते हैं, v tends to t equals to five hours रख के देखते हैं। तो हम इस तरह लिख सकते हैं d s by d t t equals to five hours लिख सकते हैं one twenty five plus twenty into five, तो बीस पच्चीस सौ और एक सौ पच्चीस पहले से है, जो जोड़ दोगे तो two twenty five kilometre per hours. ये वैल्यू कितने में है, किलोमीटर में है इसका, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आपको पता है फ्रेंड्स एक्सेलरेशन हमारा कितना होता है, एक्सेलरेशन होता है d v by d t, और इसको हम लिख सकते हैं d two s by d two two, ठीक है। D S by D T की वैल्यू क्या दिया है, एक सौ पच्चीस, तो अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये जीरो हो जाएगा और ये ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। और हमारा यहाँ से acceleration twenty kilometre per hour square हो जाता है। तो पाँच घंटे पश्चात हमारा जहाज का वेलोसिटी जो होगा वो कितना होगा, two twenty five kilometre per hours होगा, और एक्सेलरेशन हमारा ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर होगा। ओके, तो यही हमें कैलकुलेट करना था, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा, बहुत सिंपल है और इसी पे भी इस क्वेश्चंस भी मिलेगा आपको, इससे डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं मिलेगा, गारंटी है, ठीक है। मैं इसको रफ कर रहा हूँ और एक और क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आपका सेकंड क्वेश्चन, ठीक। क्वेश्चंस क्या बोल रहा है, एक कण द्वारा टी सेकंड में चलित दूरी एस इक्वल्स टू एक सौ अस्सी टी माइनस सोलह टी स्क्वायर है। कण का वेग तथा त्वरण ज्ञात करो और किस समय पर वेग शून्य होगा ये भी ज्ञात करना है। मतलब एक्सेलरेशन हमें फाइंड आउट करना है, वेलोसिटी फाइंड आउट करना है और ऐसा टाइम हमें बताना है जहां पर हमारा वेलोसिटी जीरो हो जाए। ओके, क्लियर हो?
तो करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व, सॉल्यूशन करते हैं। यस दिया हुआ है एक सौ अस्सी t minus sixteen t square, okay sixteen t square दिया हुआ है। और जब यूनिट कोई नहीं दिया रहेगा तो आप इसको सीधे सीधे लिख दोगे यूनिट, कोई भी यूनिट हो सकता है, किलोमीटर भी हो सकता है, सेंटीमीटर भी हो सकता है, मीटर भी हो सकता है। तो नहीं कुछ दिया है तो यूनिट लिख लीजिएगा अपनी तरफ से, ठीक है। अब हम वेलोसिटी कैलकुलेट कर लेते हैं पहले, velocity d s by d t, okay. तो एक सौ अस्सी माइनस थर्टी टू टी, ठीक है, यूनिट पर सेकेंड, ये हो गया। अब एक्सेलरेशन फाइंड आउट कर लेते हैं, d two s by d t d t square. तो यहाँ पे हमारा zero minus thirty two minus thirty two unit per second square. बोल रहा है कि किस समय पर हमारा वेग शून्य हो जाएगा। अब टी फाइंड आउट करना है, वेग शून्य हो जाएगा तो कोई बात नहीं, माना टी सेकंड पर हमारा, माना टी सेकंड पर वेग शून्य होगा, ठीक है। तो यहाँ पे v equals to zero लिख देते हैं और यहाँ पे एक सौ अस्सी माइनस थर्टी टू d t दिया हुआ है, ठीक है। इस वाले इक्वेशन का यूज करेंगे, ठीक है। तो अगर करते हैं तो हमारे पास आ जाता है ये thirty two t equals to one eighty, t equals to one eighty upon thirty two. Divide कर लीजिए, देखिए कुछ कट पिट का आ रहा है, कुछ कट रहा है, दो से काटते हैं पहले, ninety sixteen forty five eight, t equals to होता है forty five by eight second. इसी को हमें कैलकुलेट करना था।
ये भी हमारा आंसर, ये भी हमारा आंसर, ठीक है। यही हमें कैलकुलेट करना था और हम लोगों ने कैलकुलेट भी कर लिया, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। बहुत सिंपल आता है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल आता है वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पे, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ट्विस्ट कर लेगा एग्जामिनर भली भांति जानता है कि आप क्वेश्चंस को अप्रोच नहीं कर पाएंगे अगर थोड़ा सा भी ट्विस्ट कर देगा इस क्वेश्चन में तो। इसीलिए यहाँ पे सिंपल दिया जाता है ताकि आप अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। इसमें भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट लेवल देखने को मिलते हैं, लेकिन आप लोगों का बेसिक ही लेवल पे रखा गया है। तो अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, तो ये रहा हमारा थर्ड क्वेश्चन और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद मैं सेशन रोकूंगा, ठीक है। क्या है, एक कण का सरल रेखा में s equals to one by three t cube minus five t square plus ninety plus seven नियम के अनुसार गतिमान है, यानी मोशन में है। यदि दूरी का यूनिट मीटर है में तथा समय का सेकंड में मापा गया हो तो ज्ञात करो उसका वेलोसिटी और एक्सेलरेशन कब शून्य होगा। कब शून्य होगा मतलब किस टाइम पर, कितने समय बाद उस कण का वेलोसिटी और एक्सेलरेशन जीरो होगा। मतलब यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, टी कैलकुलेट करना है। ओके, क्या कैलकुलेट करना है, टी कैलकुलेट करना है। सिंपल सिंपल। ओके, आइए सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यस दिया हुआ है कितना, one by three t cube five t square plus nine t plus seven, ठीक है, मीटर दिया हुआ। अब हम क्या करते हैं, पहले वेलोसिटी फाइंड आउट कर लेते हैं एक सिंपल वे में। तो D S upon D T हो जाएगा, ठीक है, one by three three t square minus ten t हो जाएगा प्लस नाइन, ये जीरो हो जाएगा, तो लिखने की कोई ज़रूरत चाहे लिख दो, ठीक है। तो आपके पास क्या बचता है, यहाँ पे बचता है टी स्क्वायर बचता है, थ्री थ्री कैंसिल आउट और minus ten t and plus nine, ठीक है। तो यहाँ पे v equals to क्या दिया हुआ है, t square minus ten t plus nine. मान लो टी सेकेंड पर वेलोसिटी जीरो हो गया, यहाँ पे लिखो ना, माना टी सेकेंड पर वेलोसिटी या वेग शून्य है, ठीक है, जीरो हो गया। तो यहाँ पे जीरो और टी के जगह पे टी रिप्लेस कर दोगे तो वही रहेगा t square minus ten t plus nine. तो यहाँ से हमारा फैक्टर बनेगा, तो टी स्क्वायर इसको लिख सकते हैं nine t plus t, plus नहीं होगा minus t plus nine equals to t. Factor करने आता है तो यहाँ पे हो जाएगा टी माइनस नाइन और इससे हो जाएगा t minus one equals to zero. और यहाँ से हमारा टाइम निकल के आ रहा है नाइन और वन सेकेंड, मतलब नौ और एक सेकेंड बाद वन एंड नाइन सेकेंड के बाद या पश्चात वेलोसिटी शून्य होगा। ओके, ये हो गया वेलोसिटी की बात रही। नौ एक और नौ सेकंड बाद क्या होगा, वेलोसिटी शून्य हो जाएगा। यही हमें बताना था किस टाइम पे हमारा वेलोसिटी शून्य हो जाएगा। अब एक्सेलरेशन की बात कर लेते हैं। मैं रफ कर रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, ठीक है, मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है। आप देखते हैं एक्सेलरेशन क्या आता है हमारा। एक्सेलरेशन को भी बोल रहा है किस समय पर एक्सेलरेशन हमारा जीरो होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। ए इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं d v by d t, इसको लिख सकते हैं d two s by d t two. तो इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो टू टी माइनस टेन, ठीक है, प्लस जीरो, तो यहाँ पे हो जाता है टू टी माइनस टेन, ठीक है। एक्सेलरेशन हमारा कितना आ गया, टू टी माइनस टेन। इसको भी लिखेंगे माना टी सेकेंड के पश्चात सेकेंड के पश्चात एक्सेलरेशन हमारा शून्य हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा एक्सेलरेशन शून्य हो गया और ये टू टी माइनस टेन हो गया, ठीक है, टू टी माइनस टेन हो गया। और यहाँ पे हम लिख सकते हैं two t equals to ten और t equals to ten by two equals to five second. तो हम लिखेंगे t equals to five second के पश्चात एक्सेलरेशन हमारा शून्य होगा, शून्य कुछ डिफिकल्ट लगा आपको? बहुत इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, ठीक है। तो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पे, ठीक है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पर बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं वो काफ़ी इजी आते हैं, आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। बस आपको याद रखना है वेलोसिटी को हम क्या लिखते हैं, D S by D T लिखते हैं, और एक्सेलरेशन को हम D V by D T यानी कि D two S by D T square लिखते हैं। तो आपको यही स्टेप याद रखना है। अगर पैरामीट्रिक फॉर्म में दिख रहा है, कोई इक्वेशन दिख रहा है, ठीक है, पैरामीट्रिक फॉर्म में मतलब एक्स और वाई का कॉम्बिनेशन बन रहा है, तो आप वहाँ पे पैरामीट्रिक इक्वेशन का यूज़ करेंगे। जैसे हमने वेलोसिटी का पैरामीट्रिक इक्वेशन क्या बताया, under root d x by d t का whole square plus d y by d t का होल स्क्वायर, और उसी तरह एक्सेलरेशन का आपको आपका हो जाएगा d two x by d two x upon d t square plus का whole square plus d two y by d t square का होल स्क्वायर। तो आपको इससे क्या होगा, पैरामीट्रिक इक्वेशन के फॉर्म में आपको मिल जाएगा, आपको एक्सेलरेशन और वेलोसिटी भी फाइंड आउट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको आज की भी क्लास समझ में आई होगी। अगर कहीं भी डाउट हो रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए, ठीक है, क्योंकि आप लोग ना तो सवाल पूछते हो ना सवाल कोई छोड़ते हो, ताकि मैं और मेहनत करूं। मुझे जैसे समझ में आ रहा है वैसे आकर पढ़ा रहा हूँ। फिर भी अगर आपको कहीं डाउट हो रहा है, कहीं भी समस्या आ रही है, मैं शुरू से बोलते आ रहा हूँ कि आपको अगर मेरे पढ़ाने में कोई प्रॉब्लम है वो भी बताइए, मैं उसे चेंज करने की कोशिश करूँगा। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस प्लेटफॉर्म पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए। अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो लाइक कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।